हाई फ्रेंट्स आप सभे का आपके अपने यूट्यूब चैनल UPSC Info24 में स्वागत है तो दोस्तो हम उमीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे फ्रेंट्स यह जो वीडियो है पीजीटी नागरी सास्त्र का भाग 152 है तो अगर आप टीजीटी पीजीटी एल्टी ग्रेड और जी आएसी की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है दोस्तों आज का कोशन जो सुरू होगा ओच्छानवे नम्मर कोशन से सुरू होगा कोशन है फ्रेंट्स हमारी राजनीतिक प्रनाली में मंत्री जो एक उच्छ राजनीतिक पद का अध्यच होता है केवाल काट की गुडिया के समान है या किसने कहा है आपसन एक है जार्ज वर्नाल्ड सा ने आपसन दो है मुनरो ने आपसन तीन है मोरिसन ने और आपसन फोर है रेम जे मियोर ने तो च्छानवेर का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वह आपका एक नमर सही हो जाएगा जार्ज वर्नाल्ड सा ने एक कथन किसका है जार्ज वर्नाल्ड सा का कथन है कि हमारी राजनीतिक प्रणाली में मंत्री जो एक उच्छ राजनीतिक पद का अध्यच होता है केवल काट की गुडिया के समान है या किसने कहा है तो एक है जार्ज वर्नाल तो इसको आप ध्यान में रखेंगे आगे चलते हैं एक फ्रेंटस अगला कोशन संतानी말 नमबर है कि असंग लगणता को अनायतिक कहा गया था और सगन लगणता को अनायतिक कहा गया था किस के δ्ोरा कह गया था आप शन एक चार्ज कैनन के द्वारा option 2 है Henry 2 main के द्वारा true main के द्वारा option 3 है George faster dales के द्वारा option 4 है उपरियुक्त किसी के भी द्वारा नहीं तो answer क्या हो जाएगा संतान बेर का तो संतान बेर का answer दोस्तों 3 सही हो जाएगा George faster dales के द्वारा और सगलंग था को अनैतिक कहा गया था तो किसके द्वारा का आ गया था तो George faster dales के द्वारा और सगलंग था क्या है तो किसी भी गूट में हम participate नहीं करें किसी में सगलंग नहीं होंगे उसके साथ नहीं रहेंगे किसी विदल के साथ हम अलग से रहेंगे जैसे कि असंगलंगनता गुत निर्पेच आंदोलन का एक उस तरह से देश सकते असंग लगन हुए दो जैसे मित राष्ट और धुवी राष्ट दो देश मतलब देश पूरे दो राष्टों में बट गए थे लेकिन कुछ देशों ने क्या किया कि असंगन रहने का निड़े लिया कि हम किसी में संगलंग नहीं होगे पाटिसिपेट नहीं करेंगे हम अलग से रहेंगे तो उसी को कहा जाता है और संगलंगनता को अनैति कहा गया तो इसी के द्वारा कहा गया है तो जान फास्टर डलेस के द्वारा कहा गया है हम अमीद करते हैं कि अब ये बाद सबंद मे आ गई होगी आगे चलते हैं अंठानवे नमर कोश्चन है फ्रेंट्स कोश्चन है सूची एक को सूची टू से सुमिलित कीजिए तथा नीचे दिये गए कूट का सही प्रयोक करते हुए सही उत्तर का चेहन करना है एक तरब दिया गया है दृष्टिकोड और दूसरी तरब दिये गये उसके जो विचारक है वह दिये गये हैं तो आप देखेंगे कि सास्त्री उपागम होते हैं साική उपागम को किस ने दिया था तो सा实्री उपागम का कहीना कहीं सम्भंद आप देखेंगे गया किश्यित टेलर और बचे आपके मानुवी संबंद उपागम तो मानुवी जो संबंद उपागम है तो इनका इससे संबंद है और अंत में विवारवादी उपागम तो हरबर्ट साइमन का है तो इसको आप यादर में रखेंगे और इस तरह आपका आप्सन जो हो जाएगा फोर सही हो आलेंगे आगे चलते हैं 99 नंमर कोश्बाबर ना ओन कच कर तो थिव सिध्धांद का प्रित्पादन किया गया था अपशन ुष है में तो और संन्द्वर आया किया गया था तो 99 बेर का आंसर जो जाएगा वो आपका फोर के साथ जाएगा हर्ज बर्ग ने किया था तो दी तत्वी सिधान्त का फृतिपादन किया गया था किसके द्वारा तो हर्ज बर्ग के द्वारा आपसन फोर सही है आगे चलते हैं सो नम्मर कोशन देखते हैं अमेरिका की प्रतिनिधी सभा के सदस्यों की कुल संख्या है अमेरिका की प्रतिनिधी सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है आपसन एक है 535 आपसन दो है 538 आपसन तीन है 435 आपसन फोर है 400 और 335 तो आंसर हो जाएगा 100 का तीन सही है 435 ठीक है अमेरिका की प्रितिनी दी सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है 435 है तो आपका आंसर तीन सही हो जाएगा आगे देखते हैं दोस्तों यहां पर थोड़ा कुछ गलत हो गया है आना चाहिए 101 तो यहां पर आगे फिछे कुछ हो गया है हम देख लेते हैं इसको तो नम्बरिं गलत हो गया था तो यहां पर हम नम्बरिं को ठीक कर लिए तो कोश्टन है तियदी विश्वır प्रदावली का स्वर प्रतिम प्रियोग किया गया था तियदी प्रदावली का स्वर प्रथम प्रयोग किया गया था किसके द्वारा किया गया था आप्शन एक है अलफ्रेट सावी के द्वारा आप्शन दो है फ्रेंच भेनान के द्वारा आप्शन थ्री है वर्णाल बारूच के द्वारा option 4 है Willie Brandt के द्वारा तो answer क्या हो जाएगा दोस्तों 101 का 101 का answer जो हो जाएगा 1 सही हो जाएगा Alfred Saavi के द्वारा त्रिती विश्व पदावली का स्वर प्रिथम प्रियोग किया गया था तो answer हो जाएगा Alfred Saavi के द्वारा answer आपका पहला सही है आगे देखते हैं 102 नमर कोशन है अंतराश्टी न्याले में गरपूर्ती के लिए नाइधीसो की कुल संख्या है अंतराश्टी न्याले में गरपूर्ती के लिए नाइधीसो की कुल संख्या कितनी है आपसन 1 है 15 आपसन 2 है 7 आपसन 3 है 11 आपसन 4 है 9 तो आंसर क्या हो जाएग चार सही हो जाएगा नौ है अंतराश्टी न्याले में गर पूर्ती के लिए नय धीसों की कुल संख्या कितनी है तो नौ सही हो जाएंगे आगे देखते हैं सुरी दोस्तों कुछ गरबड़ है यहां पर है ठीक है यहां पर 3 रहना चाहिए संलिखे थे ही तो 3 कोश्टण का रढ़ा है 103 एे नियू डेमोकरेसी नामक पुशतक का लेखा कौन है आपसन एक है c d one option दो है ब्राइस आप संतीन नास की आप संचार है माओ तसे तूंग तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों 103 का फोर सही हो जाएगा माओ तस से तूंग ए नियूद देमोक्रेसी नामक पुस्तक का लेखका कौन है तो आंसर हो जाएगा माओ तस्ते तुझ फोर आप्सं सही है आगे देखते हैं 104 नं सुरच्छा परशत की कुल सदस संख्या कितनी है तो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा 15 है आपसन एक सही हो जाएगा आगे चलते हैं असान कोशन था अगला कोशन है वेवारवाद सीख लेता है वेवारवाद सीख लेता है पेड़ा लेता है किससे लेता है यह बताना है फा तो पाइच का दो सई हो जाएगा प्रतेच्छ वादसे ठीक है वैवारवाद सीख लेता है किसे तो प्रतेच्छ वादसे आपका चाहसर ठीक हो जा यह आगे चलते हैं 165 कोशन है निम्न में कौन सा भारत का अभिकरण नहीं है निम्न में प्रिधान मंत्री कर जाल है आपसंती ने योजनायो आपसंफोर है रेल मंत्री तो अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों 106 का फोर सही हो जाएगा रेल मंत्री ठीक है निमने में कौन भारत सरकार का इस्टाप अभिकरण नहीं है तो ओ हो जाएगा का रेल मंत्री आगे चलते हैं 107 नमर कोशन है कौन सी विचार धारा समर्थन करती है कि तथ अनिवारत तक्नीकी से पुर्व हैं कौन सी विचार धारा समर्थन करती है कि जो तथ अनिवारत तक्नीक से पुर्व हैं पहले हैं आपसन एक है विवारवाद आपसन दो है अस्तित हो जाएगा दोस्तों सही ओ calculating समर्थन करता है वह अनिवारत तकनीकी से की पूरौ है यहां मैं सकती में सरवाधिक ब्रिद्धी हुई है प्रता युक्त विधायन व्यवस्था से किसी सकती में सरवाधिक ब्रिद्धी हुई है आपसन एक है विधाई का आपसन दो है विधाई समीतिया में आपसन दो है तीन है जन पदादिकारी वर्ग में आपसन फोर है मंत्री परसद में तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तो आपसन आपका तीन सही हो जाएगा जन पदादिकारी वर्ग में तो प्रत्या युक्त विधायन विवस्था से किसी या किसकी सक्ती में सरवाधिक बृद्धी हुई है तो वह हुई है जन पदादिकारी व संप्रबू घूचेतरी संभू कहा है आपसन एक है मैक्स बेबर ने आपसन दो है कि राज को एक संप्रबू भूच्य श्लमू कहा है तो वह का है डेविट Pip ने आपसं तीं सही यह डेविट हेल्ड आगला कोशन है 110 नम्म कानून संप्रभू का आदेस है कानून संप्रभू का आदेस है यह किसा कथन है आपसं एक है जानाश्टिन का आपसंदो ए सालमंड का आपसंदीन है Highland का option 4 है Green का तो 110 का answer क्या हो जाएगा दोस्तो 110 का answer पहला सही हो जाएगा Jan Ashtin का कानून संप्रभु का आदेश है या किसका कथन है तो answer हो जाएगा Jan Ashtin का option 1 सही हो जाएगा दोस्तो ये थे total 15 question हम उमीद करते हैं कि आप लोग को पसंद आई होगी अगर तत्य पसंद आए हैं हमारा जो प्रया से पसंद आए है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे नहे हैं दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले दोस्तों अगर आमाला कंटेंट अच्छा लगा है वीडियो अच्छी लगिए तो कमेंट में कमेंट करकर जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा है तो जरूर कमेंट करिए धन्यवाद